आज बनाई है मैंने बेसन के गट्टे की तरी वाली सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कटोरी besan. besan में डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा। उसके बाद डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। यहाँ मैंने लिए कसूरी मेथी, इसको भी मसल कर डाल दें, इससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अब इसको besan में अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल का। इस तेल को भी besan में अच्छी तरह मसल लें, जिससे कि सारा तेल besan में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। अब इसमें पानी डालकर इसका आटा गूंद लें। इसका हमें सख्त आटा गूंदना है। besan बहुत चिपचिपा होता है, इसलिए पानी को थोड़ा थोड़ा करके डालें। अब हमारा besan का आटा तैयार है। अब एक पतीले में पानी उबालने रख दें। जब तक पानी उबलता है, besan के आटे के गट्टे बना लेते हैं। यहाँ मैंने लिया थोड़ा सा besan हाथ पे लगाने के लिए, जिससे कि आटा हाथ पे चिपके नहीं, क्योंकि besan बहुत चिपचिपा होता है। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े तोड़ लेंगे। आटे की छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लें। अब एक छोटा टुकड़ा लेकर अब हाथ पे आटा लगाकर एक छोटा टुकड़ा ले आटे का, उसको हाथ पे अच्छी तरह मलकर उसका एक लंबा सा गट्टा बना लें। लंबे लंबे गट्टे तैयार कर लें। ऐसे ही हम सारे गट्टे तैयार कर लेंगे आटे से। इसको हथेलियों के बीच में मसलते रहें। आटे को हाथ पे लेकर इसको अच्छी तरह रोल करना है, लंबा लंबा। सारे गट्टे तैयार हैं, पानी भी उबल चुका है। अब एक एक गट्टे को डाल देंगे, पानी में डालते जाएं।
अभी आप देख रहे हैं सारे गट्टे पानी के नीचे नीचे डूबे हुए हैं। जब ये पक जाएँगे तो पानी में ऊपर तैरने लगेंगे। अब इनको उबलने दें। अब जिस आट, जिसमें हमने आटा गूंदा था, इस पर besan लगा हुआ है, इसको, इसमें या तो आटा गूंद लें या जो आटा है तो आपके पास गूंथा हुआ, इसको अच्छी तरह रगड़ कर सारा besan छुड़ा लें आटे के अंदर ही, इसको वेस्ट ना करें। मैंने सारा आटे में besan पोंछ लिया है। अब हमारे गट्टों उबल रहे हैं, इनको अभी एक बार बीच में मिला लें। अभी हमारे पके नहीं, इनको ढक लें। अब इनको चेक कर लेते हैं, अभी हमारे गट्टे तैयार हैं कि नहीं। अब सारे तैर रहे हैं, एक बार काट के देख लेते हैं, अंदर से पक चुके हैं। अब गैस बंद कर देंगे। सारे गट्टों को दूसरे बर्तन में निकाल लें। यहाँ जो besan का पानी है जिसमें हमने गट्टे उबाले हैं, इसको फेंकना नहीं है, इसे भी एक दूसरे बर्तन में कर लें। ये हमारी ग्रेवी बनाने के काम आएगा। अब गट्टी सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने लिया एक टमाटर, दो प्याज, तीन चार हरी मिर्चें, सात आठ कलियाँ लहसुन की और एक टुकड़ा अदरक का। अदरक और लहसुन को हम कूट लेंगे थोड़ा सा हींग डालकर। लहसुन अदरक का कुटा हुआ मसाले से एक अलग ही टेस्ट आता है सब्ज़ी में। लहसुन अदरक हमारे अब कुट चुके हैं। अब हमारे गट्टे ठंडे हो चुके हैं, इनको भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। सारे गट्टों के छोटे छोटे टुकड़े कर लें। अब पतीले में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल के। तेल गरम कर लें। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरे को भून लें। जीरा बन चुका है, अब इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज, इसको भी भून लें। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का कुटा हुआ मसाला, इसको भी मसाले के साथ भून लें।
मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इसको मिक्स कर लें। अब डालेंगे आधा चम्मच लाल कश्मीरी लाल मिर्च। इसको मिक्स कर लें। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे मसाले जले नहीं। अब इसको अच्छी तरह पका लें, जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। अब इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और हरी मिर्च। इनको भी अच्छी तरह पका लें। टमाटर पक चुके हैं। अब इन टमाटरों को मैश कर लें। टमाटर अच्छी तरह मैश हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे हम गट्टे वाला पानी, besan का सारा पानी डाल दें। अगर पानी कम लगे तो थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। अब इसको मिक्स कर लें। अब इसको ढककर पकने दें जब तक कि उबाल ना आ जाए। अब इसमें उबाल आ चुका है। अब इसमें सारे गट्टों को डाल देंगे। अब इनको अच्छी तरह एक बार मिक्स कर लें। अब इसको पकने के लिए रख दें सात आठ मिनट के लिए और पका लें जब तक ग्रेवी पक ना जाए। अब हमारी ग्रेवी अच्छी तरह पक चुकी है। यहाँ ग्रेवी को मैंने पतला इसलिए रखा है क्योंकि बाद में रखे रखी और गाढ़ी हो जाएगी। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें, गैस बंद कर दें। अब इसमें डालेंगे हरा धनिया कटा हुआ। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब हमारी गट्टे की सब्ज़ी बनकर तैयार है।